हलो फ्रेंड्स, वेलकम तु माई योटूब चैनल, इस के पहले बाले वीडियो में आपको बदाया था, बिना बकरम के गली का नक कैसे बना लेकिन इस वाले वीडियो में मैं आपको बकरम के साथ नेक बनाना बताने वाली हूँ जिसके लिए मैंने ये सॉफ्ट पेपर बकरम लिया है ये जो नेक मैं बनाने वाली हूँ वो मैंने बूट नेक रखा है जिसकी ये चौड़ाई मैंने 4 इंच रखी है और ये लंबाई लखी है साड़ी चार इंच इसको हमने गोलाई में दे दिया छेप दे दिया गोलाई में फिर इसको हम कट कर लेंगे फिर एक इंच कर निशान लगा के एक्स्ट्रा कट कर लेंगे यह हमारी गली की पट्टी बन जाएगी अब इसमें हमें चार करना है जो ऊपर जिली साइड से रहती है वो हमारा प्रैस में चिपक जाता है तो हम यह फैब्रिक लेंगे कॉटन फैब्रिक है सॉफ्ट वाला इसको हम इसके ऊपर चिपका देंगे प्रैस की सहायता से यह हमारा अच्छे से चिपक चुका है अब हम इसकी कटिंग करेंगे इसमें हम थोड़ा सा पट्टी काट देंगे नीचे से जो हमें फोल्ड करना है उतना बस छोड़ देंगे वागे का हम एक्स्ट्रा फैब्रिक निकाल देंगे इसको हम स्टिच लगा देंगे यह हमने स्टिच लगा दी अब यह जो अंदर का एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको हम कट करेंगे थोड़ा थोड़ा छोड़ देंगे जितने में हम स्टिच लगा सकें यह हमने कटिंग कर ली अब हम इसको हमारा जो मैन नैक है उसमें अटेच करेंगे यह हमारा सीधा पल्लू है इसमें हम अटेच करेंगे स्लाई रख लेंगे जो हमारी बकरम पट्टी है जितना हमने बकरम काटा है उसमें बकरम के किनारे से स्लाई देनी है इसमें तो मैं पहले यह set कर ले रही हूं थोड़ा सा अब इसमें बक्रम के किनारी किनारी से हम sly लगाएंगे यह हमने sly लगा लिए बक्रम के किनारी से अब इसमें हम यह cutting करेंगे चोटी-चोटी से cut लगाएंगे बीच में यह extra fabric है इसको मैंने निकाल लिया है अब मैं इसमें चोटी-चोटी से cut ले रही हूं अब इसे हम फोल्ड कर देंगे फोल्ड करके stitch लगा देंगे अगर हम cut नहीं लगाएंगे तो यह फोल्ड नहीं होता है और अगर हम cut लगा देते हैं तो यह आसानी से फोल्ड हो जाता है और हमारी नएक की finishing बहुत अच्छी दिखते हैं देखिए हमारी नएक की finishing कितनी अच्छी दिख रही है अब इसमें हम sly लगा देंगे जमने sly लगा के इसको रेडी कर दिया आप भी बक्रम के साथ नेक बनाना सीख सकते हैं अगर आपको कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके डाउट क्लियर कर सकते हो और अगर आपने मेरे चनल को सब्सक्राइब न झाल आपाई